Good afternoon students, aone academy में आपका हार्दिक स्वागत है और आज हम फिर से लेके आ गए हैं बेटा डेली 30। देखिए डेली 30 में जो हम क्लास लेते हैं वो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो स्टूडेंट NEET 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो NEET 2023 में आप लोगों को physics का जो पोर्शन है वो अगर अच्छे से अटेम्प्ट करना है, कहने का मतलब है वहाँ पर आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस भी ज़्यादा चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हर रोज़ की हर रोज़ एक कंसेप्ट लेते हैं और उस कंसेप्ट के क्वेश्चन किस तरह से आपको जल्दी सॉल्व करने हैं, उसका जो शॉर्टकट है, उसका जो लॉन्ग मेथड है, उसकी जो थ्योरी है, वो सारा यहाँ पर हम कंप्लीट करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है बेटा वो है हमारा beats and Doppler effect. तो आज हम निपटा देते हैं beats को और कल हम लेके चलेंगे फिर Doppler effect. देखिएगा beats में हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस चैनल पर आप क्लास देख रहे हैं aone nursing academy, और दूसरा चैनल है A one NEET versus MNS versus CET classes, तो इन दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। इससे क्या होगा, आपको एक नोटिफिकेशन आएगा और आपको पता लग जाएगा कि क्लास जो है वो किस टाइम स्टार्ट हो रही है। चलिए पहले टॉपिक को लेके बात करते हैं। टॉपिक आपका क्या है बेटा, beats. देखिए beats क्या होती है, ये beats क्या होता है, जैसे कि अगर आप देखेंगे डीजे कभी बन-, अ, बजता है या फिर कभी सायरन बज रहा है या कभी, अ, आपका कहीं से भी मतलब कि sound प्रोड्यूस हो रही है, तो उसमें आपका बीट रहता है। तो बीट का मतलब क्या है, आपकी दो sound waves, आप बोलेंगे two sound waves interfere with each other. दो sound waves आपस में इंटरफेयर कर रही हैं, लेकिन दोनों sound waves की जो डायरेक्शन है वो क्या है बेटा, सेम है। डायरेक्शन जो है वो क्या है, सेम है। इससे मिलकर के बनती है एक बीट। जैसे कि अगर मैं आपसे बात करूं एक सायरन की, जैसे कि कोई भी एम्बुलेंस आती है तो एम्बुलेंस में जो सायरन लगा होता है, एम्बुलेंस के सायरन की आवाज आपने सुनी है, आपको स-, आवाज कुछ ऐसे सुनाई देते हैं, हम्म, तो ऐसे करके जो आवाज आती है वो उसमें भी आप बीट देखते हैं। तो जितना ज्यादा मैं आपको अभी बताऊंगी बीट के अंदर कि जब जब आपका एम्पलीट्यूड मैच करता है, कहने का मतलब है आपका, मैंने क्या बोला कि बीट के अंदर आपकी जो है दो sound waves रहती हैं। अगर दोनों साउंड वेव का एम्पलीट्यूड जो है अगर वो सेम होता है, उनका एम्पलीट्यूड अगर कभी सेम होता है तो वहां पर क्या होता है, वो दोनों जब रिजल्टेंट बनाती हैं तो उनका रिजल्टेंट जीरो बनता है। तो रिजल्टेंट अगर जीरो आता है तो आप इसको बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो इस केस में आपकी जो sound है या जो बीट है वो एकदम क्लियर आती है।
ठीक है, तो ये आपका बीट रहता है। तो बीट से क्वेश्चन जो आते हैं, काजल कुमारी गुड आफ्टरनून बेटा, और दीपक 479 हेलो बच्चे। देखिएगा ये बीट में मैंने आपको दो तीन चीजें बताई हैं, ध्यान से सुनिएगा। बीट जो है ये आपका sound waves का एक टॉपिक है, इससे जो क्वेश्चन आएगा वो कैसे सॉल्व करना, उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि बीट्स क्या होती है। जब कभी भी ये sound निकलती है तो साउंड वेव जब निकलती है तो वो जो बीट होती है वो दो sound का मिक्सिंग होती है। दो sound क्या कर रही होती है, मिक्स हो रही होती है। तो एक sound ये है, ये निकल के आई, और दूसरी वेव ये निकल के आई। जब दोनों एक दूसरे के साथ इंटरफेयर कर जाएँगी, मतलब कि मिक्स हो जाएँगी, तो दोनों मिक्स होकर के आपकी एक बीट बनाती है, है ना। अब सुनना ध्यान से, ये बीट बनती कैसे है। अब मैंने एक चीज तो आपको बता दी है, जैसे मैं स्टैंडिंग वेव बता रही थी, स्टेशनरी वेव बता रही थी, तो स्टेशनरी वेव में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि स्टेशनरी वेव के अंदर जो आपकी, अ, वेव चलती है उन दोनों का डायरेक्शन ऑपोजिट होता है। स्टेशनरी वेव में एक अगर वेव ऐसे चल रही थी तो दूसरी ऐसे चल रही थी, लेकिन बीट में क्या होता है, दोनों की डायरेक्शन सेम होती है। लेकिन स्टैंडिंग वेव में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि स्टैंडिंग वेव के अंदर जो फ्रीक्वेंसी थी वो दोनों की सेम रहती थी, लेकिन यहाँ पर फ्रीक्वेंसी सेम नहीं होती बेटा। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी अगर इसकी मान लो 30 है तो इसकी फ्रीक्वेंसी हो सकता है 31 या 32 हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है इसकी फ्रीक्वेंसी 28 या 29 हो। तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी में स्लाइट डिफरेंस होता है, बीट के अंदर फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस होता है, लेकिन वो इतना ज्यादा नहीं होता, बहुत माइनर सा डिफरेंस होता है। स्टैंडिंग वेव के अंदर अगर आप स्टेशनरी वेव में जब आप देख रहे थे तो दोनों के अंदर क्या हो रहा था, आपका फ्रीक्वेंसी जो है दोनों waves की सेम आ रही थी और डायरेक्शन जो है वो ऑपोजिट थी। यहाँ पर डायरेक्शन सेम है लेकिन फ्रीक्वेंसी में डिफरेंस होता है। तो ये था बीट का थ्योरी। अब बीट के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने वो दिखाती हूँ। देखिए मैं आपको एक बार इस ग्राफ के थ्रू बता देती हूँ कि आपका बीट में कैसे रहता है, ध्यान से देखना। देखिए अब मैंने आपको दिखाना है कि बीट जो है वो किस तरह से बनती है, ध्यान से देखिएगा। यहां पर ये एक वेव है, मैंने बोला बीट जब बनती है तो दो waves के कॉम्बिनेशन से बनती है। एक वेव ये रही और दूसरी वेव ये रही। अब मैंने बोला कि दोनों वेव मिक्स होती हैं, सुपर इंपोज होती हैं, मिक्स होती हैं। अब मिक्स होने के बाद होता क्या है, ध्यान से देखिएगा। अगर मैं इस पॉइंट पर देखूं दोनों waves के इस पॉइंट पर, तो यहां पर देखो इसका एम्पलीट्यूड ऊपर की तरफ है और यहां पर ये देखेंगे तो इस पॉइंट पर ये एम्पलीट्यूड नीचे की तरफ है, है ना। तो यहां पर आपका क्या हो रहा है, अगर मैं इन दोनों को मिला रही हूं तो मेरे पास क्या निकल के आता है बेटा, रिजल्टेंट निकल के आता है। तो रिजल्टेंट में अगर आप देखेंगे तो रिजल्टेंट क्या होगा, इस एम्पलीट्यूड की कुछ वैल्यू होगी। मान लीजिए ये एम्पलीट्यूड मेरा ए वन है और ये एम्पलीट्यूड मेरा ए टू है, तो मैं नेट पूछती हूँ क्या होगा, तो आप नेट एम्पलीट्यूड बोलेंगे A one minus A two.
क्योंकि एक मैक्सिमा पे है, एक मिनिमा पे, एक ऊपर है और एक नीचे। तो आप बोलेंगे कि नेट जो आपका एम्पलीट्यूड का रिजल्टेंट आएगा वो A one minus A two आएगा। अब मैं आपको बोलती हूँ कि ये ऊपर वाला एम्पलीट्यूड और नीचे वाला एम्पलीट्यूड सेम हो जाए, दोनों की वैल्यू अगर सेम हो जाए तो नेट रिजल्टेंट क्या बनेगा, जीरो। और यहाँ पर नेट रिजल्टेंट आप देख लीजिए ये जीरो है, ठीक है। और यहाँ पर आपकी बीट एकदम क्लियर आती है। इसी को आप बोलते हैं, इसी को आप बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इसी को आप बोलते हैं मिनिमा। देखो कम हो रहा है, है ना, तो आप इसी को बोलते हैं मिनिमा। अगर मैं इसके अलावा किसी और पॉइंट पे देखूं, मान लीजिए मैं इस पॉइंट पे देखूं, ध्यान से देखना, इस पॉइंट पे अगर मैं देखूं तो यहां पर देखो इस वेव के लिए, ये देखिएगा एक बार के लिए, हाँ यहाँ देखो, देखिएगा, मान लीजिए मैं कोई भी पॉइंट लेती हूँ, मान लीजिए मैं इस पॉइंट पे देखती हूँ तो इस पॉइंट पे देखिएगा यहाँ पर जो ये एम्पलीट्यूड है ये मेरा ऊपर की तरफ है और दूसरी वेव का एम्पलीट्यूड भी ऊपर की तरफ है, तो यहाँ पर ये भी ऊपर की तरफ, ये भी ऊपर की तरफ, तो मेरा जो रिजल्टेंट बना, ध्यान से देखिए, ये जो है बड़ा होकर के मिल रहा है। कहने का मतलब है जो इसका रिजल्टेंट बन रहा है बच्चे, वो रिजल्टेंट मेरा क्या बन रहा है, मान लीजिए मैं इसको ए वन लेके चलती हूँ और इसको ए टू लेके चलती हूँ, तो दोनों का मिला करके मेरा एम्पलीट्यूड जो है वो बड़ा आ रहा है। देखो कितना बड़ा हो गया, यहाँ पर जीरो हो गया था। इसी को आप क्या बोलेंगे, दोनों का नेट रिजल्टेंट जो है वो कोई बड़ा एम्पलीट्यूड आता है, इसको आप बोलते हैं, इसको मिनिमा बोल रहे थे तो इसको आप बोलते हैं मैक्सिमा। क्या बोलते हैं, मैक्सिमा। इसको आप डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं, इसको आप कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, क्योंकि दो मिल रहे हैं, कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं, यहां पर डिस्ट्रक्ट हो रहे हैं, है ना, माइनस हो रहे हैं, तो ये आपकी क्या बनती है बेटा, कोई भी बीट बनती है, ठीक है। तो ये मैंने आपको ग्राफ के थ्रू समझा भी दिया कि बीट आपकी बस बनती कैसे है, ठीक है। अब देखिएगा बीट के क्वेश्चन कैसे सॉल्व होते हैं, अब हम वो देखेंगे, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिएगा बेटा। यहां पर लिखा हुआ है नंबर ऑफ बीट्स और बीट फ्रीक्वेंसी। तो नंबर ऑफ बीट या बीट फ्रीक्वेंसी बच्चे कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखिएगा। बीट फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है, बीट फ्रीक्वेंसी जब आप निकालते हैं तो बीट फ्रीक्वेंसी का मीन होता है number of beats, number of beats per second, number of beats per second, that is beat frequency. उसको आप क्या बोलते हैं बेटा, बीट फ्रीक्वेंसी। तो यहां से देखिएगा, अगर मैं बोल रही हूँ बीट फ्रीक्वेंसी क्या है, number of beats per second है, तो एक बीट बनती कैसे है, ध्यान से देखिएगा। आपके अगर मैं पूछूं कि वन बीट कैसे बनती है, तो आप बोलेंगे वन मैक्सिमा और उसमें है वन मिनिमा।
तो दोनों को मिला करके एक बीट बनती है आपकी कंप्लीट, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, अगर मैं यहाँ पर बीट फ्रीक्वेंसी देखूं तो ये है number of beats per second. तो इसको और कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसा बोल सकते हैं मैक्सिमास या फिर number of maximas per second, number of maximas per second, या फिर आप इसको बोल सकते हैं number of minimas per second. ये मेरा बीट फ्रीक्वेंसी निकालने का फॉर्मूला है। अब देखिए इसका एक्चुअल फॉर्मूला आप क्या लेते हैं जब कभी न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, तो बीट फ्रीक्वेंसी एक्चुअली में जो होती है आपकी, वो आप कैसे निकालते हैं, वो आप लेते हैं मॉड के अंदर F two minus F one, second frequency minus first frequency. कोई फर्क नहीं पड़ता, साइन जो आपका मॉड के अंदर है तो पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, आंसर जो आएगा पॉजिटिव आएगा। अब ये तो हो गई बीट फ्रीक्वेंसी। बीट फ्रीक्वेंसी आप कैसे निकालते हैं, F two minus F one करके। और अगर टाइम पीरियड ऑफ बीट पूछ ले आपसे, अगर इसकी बजाय पूछ ले टाइम पीरियड ऑफ बीट, तो टाइम पीरियड ऑफ बीट क्या होता है बेटा, देखो टाइम पीरियड क्या होता है, वन अपॉन फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, वन अपॉन टाइम पीरियड। तो मुझे तो टाइम पीरियड चाहिए, तो टाइम पीरियड क्या होता है, वन अपॉन फ्रीक्वेंसी। तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, one by mod of F two minus F one. तो ये मेरा निकल के आ गया बेटा टाइम पीरियड ऑफ बीट। ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ बीट्स या बीट फ्रीक्वेंसी अगर कभी निकालनी है तो बीट फ्रीक्वेंसी के लिए फॉर्मूला है mod of F two minus F one. Time period of beat निकालते हैं तो one by F two minus F one, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं कि इस फॉर्मूले से क्वेश्चन कैसे सॉल्व होती है, ठीक है। चलिए देखिए क्वेश्चन देखिए बेटा एक बार। क्वेश्चन है two vibrating tuning fork produce progressive waves. दो वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क है, ट्यूनिंग फॉर्क मैंने बता दिए थे कल क्या होते हैं। तो ट्यूनिंग फॉर्क, दो ट्यूनिंग फॉर्क है, दोनों वाइब्रेट कर रहे हैं और जब वो वाइब्रेट कर रहे हैं तो उससे क्या प्रोड्यूस हो रही है बेटा, प्रोग्रेसिव waves प्रोड्यूस हो रही है। अब एक वेव की इक्वेशन आपको ये दी है और दूसरी वेव की इक्वेशन ये दी है, ध्यान से देखिएगा। Number of beats produced per minute is, और आपको क्या पूछ रहा है, number of beats produced per minute आपसे पूछ रहा है। तो पहले number of beats per second में निकाल लेती हूँ, फिर उसको मिनट में कन्वर्ट कर दूंगी, है ना। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखिए, मुझे निकालना है number of beats पर सेकेंड। तो number of beat per second निकालने का फॉर्मूला मैंने अभी आपको बताया था, वो होता है आपका F two minus F one, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे एफ टू चाहिए और एफ वन चाहिए, ये दोनों कैसे निकालूंगी बेटा? देखो आपके सामने दो waves दी, यहां से मैं एफ निकाल सकती हूँ, कैसे निकालूंगी ध्यान से देखो। जब मैंने आपको वेव की इक्वेशन कराई थी तो मैंने बताया था कि y जो होता है बेटा वो होता है a sine omega t। देखो ये रहा ओमेगा और ये रहा t, तो a साइन, ध्यान से देखिए, a sine omega t, तो ओमेगा कितना हुआ बेटा, ये हुआ ओमेगा। तो यहां से मैं इसको लिख लेती हूँ, ये है ओमेगा वन और ये है मेरा ओमेगा टू, ठीक है। ओमेगा वन देखो मेरा क्या आ गया 500 पाई, और ओमेगा टू वहां से मैंने निकाल लिया है, ये आ गया आपका 506 पाई। अब ओमेगा से आप एफ निकाल सकते हैं। ओमेगा क्या होती है, एंगुलर फ्रिक्वेंसी, और एफ होती है आपकी नॉर्मल फ्रिक्वेंसी। तो ये आपका क्या रहता है, ओमेगा होता है आपका, ओमेगा आपका होता है टू पाई एफ, ठीक है। तो ओमेगा को हम क्या लिख सकती हूँ, two pi F one is equals to 500 pi. और यहां से इसको भी मैं ऐसे ही लिख सकती हूँ, ओमेगा टू को two pi F two is equals to 506 pi. ध्यान से देखिएगा, तो यहां से पाई से पाई मेरा कैंसिल हो गया। अब मैं यहां से टू से काट भी देती हूँ, ये आ गया 250, तो एफ वन की वैल्यू मेरी आ गई 250 हर्ट्ज। यहां पर भी ऐसे ही पाई से पाई कट गया, टू से 506 काटेंगे तो टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, टू थ्री जा सिक्स, तो एफ टू की वैल्यू मेरी कितनी आ गई 253 हर्ट्ज। तो देखो मेरे पास एफ वन भी आ चुका है और एफ टू भी आ चुका है, तो मैं अब इस फॉर्मूले में अगर पुट कर दूं तो मेरे पास number of beats per second आ जाएंगे। ध्यान से देखिएगा, अगर मैं यहां पर पुट करती हूं एफ टू की वैल्यू 253 और एफ वन की वैल्यू है 250, तो मैंने पुट कर दिया 250, तो ये मेरी कितनी आ गई, यहां से देखिएगा 3 मेरा आंसर यहां से आ गया। मतलब कि number of beats per second मेरा 3 आ गया है, लेकिन मुझे क्वेश्चन में पर मिनट चाहिए, तो इसको अगर मुझे मिनट में चेंज करना है तो 60 से मल्टीप्लाई कर दूंगी, तो यहाँ पर 3 इंटू सिक्सटी, तो ये आ गया 180 पर मिनट, ठीक है। Number of beats per minute तो कितना आ गया बेटा, 180 आ गया, तो आंसर ये आ गया, ठीक है। Formula number of beats per second का यही एक ही फॉर्मूला होता है, और उस वहां से आपको एफ वन और एफ टू निकालना होता है। एफ वन एफ टू निकाल करके और यहाँ पर पुट कर दीजिए, आपका number of beats per second पूछे तो यूं का यूं आंसर है, मिनट में पूछे तो मिनट में कन्वर्ट कर लो, ठीक है। यहां बताइए अगर कोई भी इस क्वेश्चन में अगर दिक्कत है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, अगर नहीं है तो फिर हम आगे चलते हैं। बोलिए, चलें आगे, देख लिया भाई, चलिए।
देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता two sound waves with wavelength, दो साउंड वेव है उसकी वेवलेंथ दी है बेटा, एक साउंड वेव की वेवलेंथ, वेवलेंथ को आप लिखते हैं बेटा लैम्डा से, तो यहाँ पर ये लैम्डा वन की वैल्यू दे दी मुझे एंड 5.5 मीटर, तो दूसरी लैम्डा की वैल्यू मुझे ये दे दी। कहता है दो साउंड वेव हैं, एक की वेवलेंथ इतनी है और दूसरी की वेवलेंथ इतनी है। अब कहता है each propagate in a gas with velocity 330 metre per second. कहता है दोनों ही जो waves हैं वो गैस के अंदर प्रोपगेट कर रही हैं और वहाँ पर वेलोसिटी ऑफ sound आप कितनी रखेंगे, वहाँ पर उसकी जो वेलोसिटी है उन sound waves की वो है 330 मीटर पर सेकेंड। ये वी की वैल्यू दे दी, वेलोसिटी ऑफ sound वी कितना दिया है 330 मीटर पर सेकेंड। लैम्डा वन लैम्डा टू दोनों वेवलेंथ की वैल्यू दे दी। अब कहता है we expect the following number of beats per second. यहाँ पर कह रहा है कि हम क्या एक्सपेक्ट करें कि number of beat per second कितने होंगे। तो number of beat per second निकालने का मैंने अभी तरीका बताया था आपको। Number of beats per second अगर आपको निकालना है तो आप फॉर्मूला यूज करेंगे F two minus F one वाला। अब मैं यहाँ से एफ टू और एफ वन कैसे निकालूं, ध्यान से देखना। मेरे पास वी है और लैम्डा है, तो मैं एफ निकाल सकती हूँ इजीली। कैसे निकालूँगी बेटा, ध्यान से देखना, इधर देखना एक बार। मेरे पास जो फॉर्मूला होता है वी का वो होता है एफ इंटू लैम्डा। तो यहाँ से एफ क्या बन जाएगा, अगर मुझे ये चाहिए तो ये बन जाएगा वी बाई लैम्डा, ठीक है। तो यहाँ से मैं पहली वेव के लिए एफ वन निकाल लेती हूँ वी बाई लैम्डा वन, और दूसरी के लिए निकाल लेती हूँ F two is equal to V by lambda two. F one निकालिए, वी की वैल्यू देता है 330 और लैम्डा वन की वैल्यू देता है 5। तो यहाँ से काटेंगे तो फाइव सिक्स दा थर्टी और फाइव सिक्स दा थर्टी। एफ वन जो मेरा आ गया वो आ गया 66 हर्ट्ज। और यहाँ पर अगर आप एफ टू निकालेंगे तो ध्यान से देखिएगा, ये मेरा वी की वैल्यू दी है 330 और लैम्डा टू की वैल्यू बता दी है 5.5। तो ये पॉइंट हटाएँगे तो ऊपर एक जीरो आ जाएगा, तो ये बन गया इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री और फाइव सिक्स, तो ये आ गया 60। तो एफ टू की वैल्यू आपकी आ गई 60 हर्ट्ज। तो अब देख लो आराम से रख लो। अब मैंने बोला मॉड के अंदर तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, साइन आपका हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो आपका number of beats per second क्या आ गया, 66 माइनस 60, मतलब कि कितने आ गया, 6 बीट्स पर सेकेंड, ठीक है। तो आंसर ये आ गया आपका बी। अब देख लीजिए यहाँ पर आपको लैम्डा दिया था और वी दिया था, तो एफ आप इजीली निकाल लेंगे। इस क्वेश्चन में अगर कोई भी दिक्कत है तो मुझे बताइए, otherwise number of beats per second निकालने का फॉर्मूला यही होता है, बस आपको एफ वन और एफ टू ढूंढना होता है, ठीक है। चलिए देखिए, अगर इसमें कोई दिक्कत है तो बताइए, नहीं तो फिर आगे चल रहे हैं। इस क्वेश्चन को एक बार देख लीजिए, अगर यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताइए, नहीं तो फिर आगे चलते हैं। बोलिए।
चलिए देखिए अब नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन देखने में बहुत बड़ा लग रहा है लेकिन बहुत ही ईजी, ध्यान से देखिएगा। बोलता है two sources of sound placed close to each other, बोलता है दो सोर्सेज हैं sound के, मतलब दो सोर्स से sound निकल रही है, एक डीजे से निकल रही है, एक आपकी विसल से निकल रही है। तो sound के दो सोर्स हैं, वो एक दूसरे के बहुत पास रखे हैं, आर एमिटिंग प्रोग्रेसिव waves, और वो क्या निकाल रहे हैं, उसमें से प्रोग्रेसिव वेव निकल रही है। तो प्रोग्रेसिव वेव की जो इक्वेशन बनेगी, एक ये दे रखी है और एक ये दे रखी है। अब कहते हैं an observer located near these two sources, कोई ऑब्जर्व करने वाला, मान लीजिए आप ऑब्जर्व कर रहे हैं उसको, सीमा बहुत, हेलो मैम, हेलो बच्चा। अब देखिए मैं क्या बोल रही हूँ आपको, an observer located near these two sources of sound will hear, कहते हैं कोई जो ऑब्जर्वर है वो बहुत पास है उन, उस sound के, तो उसको जो सुनाई दे रही है वो कितनी बीट्स पर सेकंड सुनाई दे रही है। मतलब निकालना, अगर आप ऑप्शन देखेंगे ना तो beats per second, beats per second, beats per second और बीट्स पर सेकंड दिया है, ठीक है। तो पहले number of beats per second निकालेंगे। तो देखो दो इक्वेशन है, तो पहले क्वेश्चन की तरह ही दो इक्वेशन है, तो आप नंबर ऑफ बीट्स इजीली निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखिएगा। Number of beats per second निकालने का तरीका बताया बेटा, क्या होता है फॉर्मूला, मॉड के अंदर F two minus F one, है ना। तो यहाँ से आप फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे, देखो ये क्या है, ए साइन ओमेगा टी, तो ओमेगा वन की वैल्यू बोलिए मेरी क्या है, ओमेगा वन की वैल्यू है 600 पाई, और ओमेगा टू की वैल्यू बोलिए कितनी है, 608 पाई। तो ओमेगा टू की वैल्यू 608 पाई। ध्यान से देखिए, अब ओमेगा को आप लिख सकते हैं 2 pi F one is equals to 600 pi, और यहाँ से इस ओमेगा को आप क्या लिख सकते हैं, 2 pi F two, 2 pi F two is equals to 608 pi. ध्यान से देखिए, तो मेरा यहाँ पर अगर आप देखेंगे पाई से पाई कट गया, पाई से पाई कट गया, है ना। तो ये मेरा 2 से काट दो और 300 आ गया उठा करके, तो एफ वन की वैल्यू आ गई 300 हर्ट्ज, और एफ टू की अगर आप यहाँ से निकालेंगे तो ये काट दीजिए, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, तो एफ टू की वैल्यू यहाँ से कैसे आई, three hundred four, three hundred four hertz. देखो ये वही तरीका जो मैंने पहला क्वेश्चन किया था कि दो इक्वेशन दी है तो उसमें से ओमेगा निकालिए और वहाँ से टू पाई एफ लिख के उसको और एफ की वैल्यू निकाल लीजिए। अब number of beats per second कैसे निकालेंगे, ये एफ वन और एफ टू की वैल्यू रख देंगे, तो बड़े में से छोटा माइनस कर दो। करिए ध्यान से देखो, यहाँ पर मेरा एफ टू कितना आया, 304, तो ये 304 और ये है 300, तो कितना आ गया, नंबर ऑफ बीट्स आ गई मेरी 4। नंबर ऑफ बीट्स कितनी आ गई, 4 बीट्स पर सेकेंड। अब देखो दो ऑप्शन आपको ऐसे दिख रहे हैं, 4 बीट्स पर सेकेंड और 4 बीट्स पर सेकेंड, मतलब ये वाले तो है नहीं, तो इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन आएगा। अब कैसे निकालेंगे, आगे बढ़ो।
With intensity ratio 25 is to 16 between waxing and waning. अगले में बोल रहा है with intensity ratio this between waxing and waning. अगले में देखो चारों में आपको इंटेंसिटी रेशियो दिया। अब सुनो, इसके अंदर दो वर्ड है, एक वैक्सिंग वर्ड है और एक वैनिंग वर्ड है। तो वैक्सिंग वर्ड का मतलब होता है, वैक्सिंग का मतलब होता है बेटा मैक्सिमा, वैक्सिंग का मीनिंग होता है मैक्सिमा और वैनिंग का मतलब होता है बच्चे मिनिमा। देखो लिखा हुआ, ये रहा वैनिंग और ये रहा वैक्सिंग। तो वैनिंग का मतलब होता है मिनिमा, ये चीज याद रखिएगा। वैक्सिंग का मतलब मैक्सिमा और वैनिंग का मतलब मिनिमा। तो आपको जो इंटेंसिटी की रेशियो दी है वो किस टर्म में दी है, वैक्सिंग और वेनिंग के टर्म में। तो ध्यान से देखिएगा, मैक्सिमा का मतलब क्या है, मैंने अभी बताया था आपको। मैक्सिमा अगर आप देखेंगे तो कहाँ आ रहा था बेटा मैक्सिमा, मैक्सिमा आ रहा था कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में। और कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में अगर आप रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड निकाल रहे थे तो वहाँ पर दोनों एम्पलीट्यूड का क्या हुए जा रहा था, एडिशन। और मिनिमा आपका भी दिखाया था मैंने, मिनिमा आपका कहाँ आ रहा था, मिनिमा आ रहा था आपका कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में, सॉरी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में आप जब रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड निकाल रहे थे तो आप बड़े में से छोटे को माइनस कर रहे थे, है ना। तो अब यहाँ पर मुझे क्या चाहिए, इंटेंसिटी रेशियो चाहिए। ध्यान से देखना, तो इंटेंसिटी का एम्पलीट्यूड के साथ क्या रिलेशन होता है बेटा, इंटेंसिटी होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर, ये होती है बेटा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एक बार नोट पे आते हैं, देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन मेरा कैसे सॉल्व होगा। देखो मैंने बोला इंटेंसिटी जो होती है, मैंने बोला जो इंटेंसिटी होती है बेटा वो होती है आपके एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के बराबर। तो उसने कहा मैक्सिमा टू मिनिमा का रेशियो बताओ, तो मैं लिख लेती हूँ कि इंटेंसिटी में जो है मैक्सिमा अपॉन मिनिमा का हमें क्या निकालना है, रेशियो निकालना। तो इंटेंसिटी मैक्सिमा क्या होगी, किसके बराबर है, एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के। तो एम्पलीट्यूड ऑफ मैक्सिमा और अपॉन में एम्पलीट्यूड ऑफ मिनिमा और इसका होल स्क्वायर। देखो इसी फॉर्मूले को फॉलो किया है। अब एम्पलीट्यूड ऑफ मैक्सिमा को आप क्या लिख सकते हैं, एम्पलीट्यूड ऑफ मैक्सिमा का मतलब है दोनों एम्पलीट्यूड को उठा करके क्या कर दो, ऐड करो, तभी तो बड़ा होगा, मैक्सिमा आएगा। और मिनिमा कब आएगा, जब एक में से दूसरे को माइनस करेंगे, ठीक है। अब देखो वापस चलते हैं और वहाँ से एम्पलीट्यूड की वैल्यू लेके आते हैं, ये एम्पलीट्यूड की वैल्यू। तो ध्यान से देखिएगा, ये रहा आपका क्वेश्चन। ये देखो यहाँ पर एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी है, 4, और यहाँ पर एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी है, 5। तो 4 और 5 मेरे पास जो है दो एम्पलीट्यूड है, 4 और 5। तो देखिएगा यहाँ पर अगर आप पुट करेंगे 4 प्लस 5 9, और यहाँ पर 5 में से 4 माइनस करेंगे तो 1, ये मॉड के अंदर होता है, तो ये हो गया स्क्वायर। तो ये आ गई रेशियो 81 बाई 9 का स्क्वायर 81 और नीचे आ गया 1। तो I max upon I minimum, intensity का जो रेशियो आया वो मेरा कितना आ गया बेटा, 81 बाई 1।
ठीक है, तो अब जिसमें ये ऑप्शन था वो आपका आंसर आ जाएगा। वापस चलें, ध्यान से देखिएगा, ये देखो हमारा कौन सा ऑप्शन बन रहा था, हाँ ये तो अपने गलती आ गई थी क्योंकि हमारा आंसर आया था 4 बीट्स पर सेकंड और 4 बीट्स पर सेकंड, तो मैंने बोला था इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन बनेगा। तो अब इंटेंसिटी रेशियो देखो 25 is to 16 और 81 is to 1, तो आंसर क्या आ गया बेटा, आंसर आ गया डी, है ना। पहले हमने बीट्स पर सेकंड निकाली, कौन से फॉर्मूले से, F two minus F one से। फिर ये निकालने के बाद फिर हमने इंटेंसिटी रेशियो निकाला। इंटेंसिटी रेशियो कैसे देखेंगे, इंटेंसिटी जो होती है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के बराबर होती है। तो, अ, बिटवीन वैक्सिंग एंड वेनिंग बोला है, तो maxima upon minima, maxima upon minima, maxima में क्या करेंगे, दोनों एम्पलीट्यूड को ऐड कर देंगे। देखो वर्ड से भी अब पता लग रहा है, मैक्सिमा मतलब बड़ा हो क्या है, तो बड़ा कब होगा, जब दोनों को ऐड कर देंगे, और छोटा मिनिमा, छोटा कब होगा, जब किसी का डिफरेंस आएगा, है ना। तो ये आपका क्या था बेटा, ये आपका क्वेश्चन इस तरह से आपको सॉल्व करना है। तो मैंने बोला है number of beats per second आप कैसे निकालेंगे, वो आप F two minus F one करके निकालेंगे, ठीक है। चले आगे, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा क्या बोल रहा है, कहता है सोर्स ऑफ फ्रीक्वेंसी न्यू। देखो फ्रीक्वेंसी को आप कई बार एफ से भी लिखते हैं और कई बार न्यू से भी लिखते हैं, ठीक है। तो कह रहा है a source of frequency nu gives 5 beats per second when sounded with a source of frequency 200 hertz. एक सोर्स है जिसकी फ्रीक्वेंसी न्यू है और उसको साउंडेड कर दिया गया, मतलब मिक्स कर दिया गया किसके साथ, एक दूसरी फ्रीक्वेंसी 200 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी के साथ। तो वहां से जो बीट निकलती है वो 5 बीट्स पर सेकंड निकल रही है। आगे पढ़ो, बोलता है the second harmonic of the frequency 2 nu of source. अब कोई सोर्स है जहां से फ्रीक्वेंसी निकल रही है 2 न्यू और उसको अगर साउंडेड कर देते with source of frequency 420 hertz किसी दूसरे सोर्स के साथ, तो उसमें से 10 बीट्स पर सेकंड निकल रही है। कहता है वैल्यू ऑफ न्यू निकालिए। तो कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखिए। यहां पर पहले एक इक्वेशन बनाते हैं यहां से यहां तक के लिए और एक इक्वेशन बनाते हैं यहां से यहां तक के लिए, है ना, यहां तक के लिए। तो पहला पढ़ते हैं, देखो सबसे पहले बोलता है एक सोर्स है, मैंने सोर्स फर्स्ट लिख लिया है और दूसरा सोर्स मैंने सोर्स सेकंड लिख लिया है और इन दोनों की साउंडेड करके आप एक बीट बना रहे हैं। ध्यान से देखिए, तो सोर्स वन से जो फ्रीक्वेंसी निकल रही है बेटा वो मेरी न्यू निकल रही है और उसको साउंडेड कर दिया है कौन सी फ्रीक्वेंसी के साथ, 200 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी के साथ, और उसमें से जो बीट्स निकल रही हैं वो 5 बीट्स निकल रही हैं। ध्यान से देखो, अब आगे बोल रहा है सेकेंड इक्वेशन देखिए, the second harmonic of frequency. Second harmonic मतलब इससे नेक्स्ट। तो सेकेंड हार्मोनिक आप कैसे निकालते हैं, मान लीजिए मेरा कोई भी ओपन organ pipe है या closed organ pipe है, तो वहां पर मैंने आपको एक चीज बताई थी, जैसे मान लो मैंने ओपन organ pipe ली है तो वहां पर मेरी जो फंडा फर्स्ट हार्मोनिक होता था वो मेरा वी बाई टू एल होता था। तो मुझे अब सेकेंड हार्मोनिक चाहिए था तो ये क्या आता था, टू ऑफ एफ वन, इसका डबल नहीं आता था।
तो ऐसे ही सेकंड हार्मोनिक जो है वहां पर ये जो फ्रीक्वेंसी दी है ये दी है टू न्यू, और साउंडेड कर दिया कितनी फ्रीक्वेंसी के साथ बेटा, 420 के साथ। और यहां से बीट्स जो निकल रही है कितनी निकल रही है बेटा, 10 बीट्स पर सेकेंड, है ना। और आपको न्यू की वैल्यू निकालनी है, ये इसकी वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, एक बार ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, ये कैसे निकालेंगे। तो एक चीज देखो, यहां पर ये मेरी क्या था, F two minus F one is equals to number of beats per second, ऐसे निकलता था। तो अगर मुझे ये देखनी है तो नंबर ऑफ बीट्स में एफ वन में ऐड कर दूंगी, अगर मुझे ये चाहिए तो मैं नंबर ऑफ बीट्स में ये ऐड कर दूंगी, ऐसा ही होता था ना। तो यहां पर देखो, अब मुझे ये बताओ कि मैं, मुझे न्यू की वैल्यू निकालनी है, मतलब एक फ्रीक्वेंसी निकालनी है। तो वाली फ्रीक्वेंसी में अगर मैं या तो इसके अंदर ऐड कर दूं या इसके अंदर माइनस कर दूं तो मेरी ये सोर्स वन का पता लग जाएगा। तो या तो ये इससे कितनी आगे होगी, या तो 205 होगी या तो इससे 5 पीछे होगी, कितनी होगी, 195 होगी। ऐसे ही यहां पर अगर मैं ये देखूं तो ये 420 है, तो 10 बीट्स निकल रही है, तो या तो इससे 10 आगे होगी या तो 10 इससे पीछे होगी। तो अब देखो यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये इसका दुगना है, तो यहां पर आपको देखना पड़ेगा कि सेकंड हार्मोनिक यहां कैसे निकलेगा, डबल होके कौन आ रहा है। देखो अगर आप यहां पे देखेंगे 205 का डबल, तो 205 का डबल होता है टू फाइव जा टेन, फोर हंड्रेड टेन, तो ये देखो इसका डबल आ रहा है। 195 का डबल करेंगे टू फाइव जा टेन, टू नाइन जा एटीन और वन नाइनटीन, तो इसका डबल नहीं आ रहा है। तो ये देखो इसका डबल आ रहा है, तो न्यू की वैल्यू क्या आई बेटा 205, और 2 न्यू की वैल्यू फिर ये हो जाएगी। तो उसने न्यू की वैल्यू पूछे तो हमारे पास आंसर जो आ गया वो कितना आ गया 205 हर्ट्ज। तो आंसर क्या आ गया 205 हर्ट्ज। ठीक है, तो ये थे हमारे नंबर ऑफ बीट्स जो है उसके क्वेश्चन, और कैसे सॉल्व करने वो मैंने आपको दिखा भी दिया है। तो चलिए आज की क्लास इतनी ही रखते हैं, कल जो है हम फिर से Doppler effect को लेकर कुछ क्वेश्चन करेंगे और beats के कुछ क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज क्लास इतनी रखते हैं।